जय श्री राम। सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके ही दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, बात करेंगे मंगलवार 5 नवंबर का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में बात करते हैं। आज मंगलवार 5 नवंबर 2024, कार्तिक शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छः बज के छत्तीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त पाँच बज के तैंतीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेंगे नौ बज के पैंतालीस मिनट सुबह तक, उसके बाद धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करते हैं मुहूर्तों की। ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के बावन मिनट से पाँच बज के चौवालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट से बारह बज के छब्बीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा एक बज के चौवन मिनट से दो बज के अड़तीस मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा चार बज के सोलह मिनट सुबह से लेकर छः नवंबर को पाँच बज के संतावन मिनट सुबह तक। साथ ही आज रवि योग का योग बन रहा है छः बज के छत्तीस मिनट सुबह से नौ बज के पैंतालीस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा दो बज के उनचास मिनट दोपहर बाद से चार शाम चार बज के ग्यारह मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब आइए बात करते हैं आपके राशिफल के बारे में। सिंह राशि के दोस्तों, आज आपके साथ में काम करने वाले लोगों के बीच आपकी लोकप्रियता में वृद्धि संभव है। पेशेवर रूप से चीज़ें सुचारू होंगी और आप अच्छी प्रगति करेंगे। आपकी आय में वृद्धि होगी और आपको आर्थिक लाभ प्राप्त करने के नए रास्ते मिलेंगे। भाई बहनों और बड़ों के साथ भी संबंध बहुत अच्छे और प्रेमपूर्ण रहेंगे। परिवार के सदस्यों के साथ छोटी यात्राएं या भ्रमण में जाने की योजना भी बन सकती है। आज आपको ऑफिस में नए अधिकार प्राप्त होंगे। जीवन साथी की तलाश कर रहे लोगों की तलाश आज खत्म होगी। आर्थिक मामलों में आपको आज के दिन संयम रखना चाहिए और कोई भी नया वादा करने से पहले दो बार सोच लेना चाहिए। मित्रों और रिश्तेदारों के सहयोग से आज आपको कोई ना कोई अच्छा और बेहतर प्रोजेक्ट मिलने की संभावना बन रही है। नौकरी पेशा लोगों को नौकरी का बेहतर विकल्प भी मिल सकता है। चीज़ों को देखने के बाद ही आप कोई फैसला लें तो ही आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आप अपनी बुद्धि से सब कुछ संभालने की कोशिश करेंगे। नौकरी पेशा लोगों को साथ काम करने वालों से अच्छी मदद मिलेगी। यह आगे बढ़ने का समय है। आपको जो भी काम दिया जाएगा आप उसे पूरा करेंगे। लोग अपनी समस्या आपके सामने रख सकते हैं। लोगों की समस्याओं को सुलझाने से आपको आने वाले दिनों में फायदा हो सकता है। सिंह राशि के दोस्तों, आज आपको अपनी बुद्धि और कार्य क्षमता से लाभ के नए रास्ते मिलेंगे। अपने कर्म और भाग्य पर विश्वास रखें। आज चंद्रमा आपके पंचम भाव में गोचर करने जा रहे हैं। अचानक आपकी मुलाकात कुछ ऐसे लोगों से हो सकती है जो आपकी प्रगति में अच्छी सहायता करेंगे। घर के किसी सदस्य के वैवाहिक जीवन को लेकर थोड़ी समस्या उत्पन्न हो सकती है।
साथ ही आज ग्रहों की स्थिति पूरी तरह आपके पक्ष में है, तरक्की के नए मौके मिलेंगे। रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ आपके संबंध सुधरते हुए नजर आएंगे। साथ ही वित्तीय स्थिति में सुधार आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे और सफल भी होंगे। पेशेवर क्षेत्र में इस दौरान चीज़ें आपके पक्ष में नजर आएंगी। अपने प्रिय के साथ ईमानदार रहें और झूठ का सहारा बिल्कुल ना लें, नहीं तो आपका रिश्ता भी खराब हो सकता है। आज कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। करियर में कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। अपनों से संबंधों में खटास भी थोड़ी आ सकती है। आज आपकी अधिकांश योजनाएं सफल होती हुई नजर आएंगी और आप एकाग्र रहेंगे। योजनाओं को सफल बनाने के लिए जो भी आपके साथ काम करने वाले लोग हैं उनसे अधिकतम सहयोग प्राप्त करने के लिए आप अपनी बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। व्यवसायी अपनी तेज सोच की प्रशंसा और सम्मान के पात्र होंगे। आर्थिक रूप से आप सुरक्षित महसूस करेंगे और संपत्ति में निवेश कर सकते हैं। छोटी यात्राओं और पारिवारिक छुट्टियों के लिए यह एक बेहतर दिन साबित हो सकता है। आज किसी खास काम में मित्रों का हर प्रकार से सहयोग मिलेगा। महत्वपूर्ण मामलों पर लोगों से बात करने का मौका आपको मिल सकता है। आपको इसका आपको इसका पूरा फायदा उठाना चाहिए। आपको अपनी दिनचर्या में कुछ बदलाव भी करने पड़ सकते हैं। साथ ही पार्टनर के साथ संबंध बेहतर हो सकते हैं। पार्टनर आपको पूरा समय देगा। अच्छा बोलकर आप अपना काम अपने पार्टनर से आसानी से निकलवा लेंगे। तो सिंह राशि के दोस्तों, यह था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। तब तक के लिए जय श्री राम।